CM के road show में पहुँचे, BJP सांसत बिहोश हो गये BJP सांसत जो हुँँचकर आया, उनको अस्पताल भिजवाया गया लेकिन road show में भाग लेने पहुँचे, सांसत जब बिहोश हुए तो किस तरीकी की स्थिती बनी ये मैं आपको बताता हूँ दिलसल कहां ये Roadshow हो रा था, Roadshow हो रा था, रतलाम में, जहां पर नगरी निकाय के प्रचार के लिए पहुंचे थे C.M. शिवराज, बड़े स्थर पर ये Roadshow निकाला गया, ये Roadshow शेहर के तमाम मार्गों से गुज़रा, तस्वीर आपको नज़री आ रहे होगी कि उसी वक्त जो है रोट शो के मैं जो सांसद है बीजेपी के, उनकी तब्यत बिगडी, तब्यद बिगडने के बाद बीजेपी सांसद कुमान सिंख डाम और जो है उनको वहीं जीप में, खुली जीप में जहां रोट शोच चला था पानी खुपलब्ध कराया गया, जिला बाद उनसे पूशा गया कि आपका स्वास्त खराब है किस वज़े से आपको यह सिस्तिती हुई तो सांसच जी बता रहे हैं कि क्या हुआ चकर खाके बिल्कुल नहीं गिरे मुझे ठकान सी लगी और आप जानते हैं कि हम पिछले 8-10 रोज से 25 तारिक से अभी तक लगा था हमारे छेत्रों में चुनाव हो रहे हैं और चुनाव होने के कारण में मुश्किल से 2-3 घंटे चुपा रहा था इसलिए थोड़ी सी मुझे ठकान लगी ना तो चकर आये ना कोई गिरा में आप हास्पिटल भी गये थे हास्पिटल उन्होंने बोला सब नॉर्मल है यह बीपी नॉर्मल है शुगर नॉर्मल है उन रंजी का कहना है कि उनको कोई बीमारी नहीं है वो बिल्कुल ठीक है उनको शक्कर भी नहीं आय थे वगाँ यही थे रहासर वो आवाला दे रहे है चुनाव की व्यस्तता का उनका कहना ये है कि चुनाव की जो व्यस्ता चल रही है वो काफी समय से चल रही है चुनावी प्रचार से लेकर जन संपर्ख से लेकर तमाम जगे उनको शामिल होना पड़ता है जिसके चलते उनको ठकान हो गई थी ठकान के वज़े से उनको ऐसी स्थिती हुई कि उनकी तब लाके में पहुंचा, उस वक्त सांसत की तबेत ऐसी हुई और उनको चिकित्सा के परिक्षण के लिए भेजा गया अस्पताल, बाद में हलाकी सांसत क्या रहे हैं कि वो स्वस्थ हैं, उनको इस तरीकी के कोई शिकायत नहीं है, रतलाम से आप तक एक वर पहुंचा है, मैं सम के यूब कैमे में पहुंचा हैं, रत langिंपों के लिए झेए Mt 10, COME कि भीता हैं, झाल झाल सांसत को एक 25.